हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। मेरे चैनल RUHI EDUCATOR पे आप लोगों का बहुत बहुत वेलकम है फ्रेंड्स। और आज मैं जो आप लोगों के लिए चैप्टर लेकर के आई हूँ, ये फूड इन्हांसमेंट हम लोग जो चैप्टर पढ़ रहे थे और उसके MCQs कर रहे थे और उसी के आगे के कुछ टॉपिक्स हैं जिनके MCQs हम लोग करेंगे। हम लोगों ने जो लास्ट लेक्चर अपलोड किया है, जो मैंने उसको आप लोग देखिएगा, उसमें मैंने, अ, सेरीकल्चर बता दिया है, एपी कल्चर बता दिया है, ओके, एनिमल हस्बेंड्री भी हो गई है। तो नाउ ये जो टॉपिक है ये भी आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसमें से एग्ज़ाम में क्वेश्चन पुट ज़रूर होता है, चाहे वो आपका एपियरी से हो जाए या तो फिर सेरीकल्चर से हो जाए, बॉम्बैक्स मोराई जो सिल्क वर्म होता है उसकी लाइफ साइकिल से भी क्वेश्चन पुट होते हैं। नाउ लैक इंसेक्ट है उस पर भी क्वेश्चन पुट होता है। तो आज जो मैं लेकर के आई हूँ वो आप लोगों के लिए LAC CULTURE है, जो जिसमें कि लैक इंसेक्ट का जो है वो पालन किया जाता है, उससे लैक निकाला जाता है जो कमर्शियली इम्पॉर्टेंट होता है। और फ्रेंड मैं आपको बता दूं कि जितने भी लोग मेरे चैनल पे हैं वो मेरे चैनल पे आकर के बायोलॉजी और साइंस के लिए प्रिपरेशन कर सकते हैं, क्योंकि जो मेरा चैनल है इस पर TGT PGT की मैं बायोलॉजी प्रिपरेशन कराती हूँ, चाहे वो ऑल ओवर इंडिया एग्ज़ाम का कोई भी एग्ज़ाम है, आपका के टीचिंग का exam, KVS, NVS, army public school, UP, TGT, PGT and plus science में जो है आप लोग DSSSB, KVS का TGT science and NVS का TGT science, what ever जो भी आप चाहते हो आप प्रिपरेशन करने के लिए इस चैनल को चूज़ कर सकते हो। जितने भी लोग मेरे चैनल पर हैं उनको मैं बहुत बहुत थैंक यू बोल रही हूँ। और जितने भी लोगों ने अभी सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है वो लोग सब्सक्रिप्शन ले लीजिए, नोटिफिकेशन अपने ऑन कर लीजिए, जिससे कि जैसे ही लेक्चर अपलोड हो आप लोग टाइम के अकॉर्डिंग उसको देख सकें। और फ्रेंड्स जितने भी क्वेश्चन आपको मिलेंगे यहाँ पे वो अच्छे क्वेश्चन है, एक्सप्लेनेशन के साथ स्टैंडर्ड क्वेश्चन मिलेंगे आप लोगों को, क्योंकि जो टाइम चल रहा है अब वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड एंड टफ कंपटीशन का टाइम है, जिसमें कि आप लोगों को अच्छे क्वेश्चन चूज़ करने हैं और उसको प्रिपरेशन करनी है। तो नाउ फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, one commercial lac is produced from. जो कमर्शियली लैक का प्रोडक्शन होता है वो कैसे होता है, किससे होता है? तो A the nest of a type of bird, B the exudation of a type of insect, C the scale of a type of fish and D is the root of a plant. तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे जो LAC CULTURE है हम लोग उसके बारे में पढ़ रहे हैं, और जो लैक होता है वो एक रेजिनस सिक्रीशन होता है। ये क्या होता है बेसिकली, ये होता है रेजिनस सिक्रीशन। ओके, नाउ यहाँ पे अब आप लोग देख सकते हैं रेजिनस सिक्रीशन होता है ये। और आपको पता है कि ये जो है रेजिनस सिक्रीशन ये किसका है, ये लैक इंसेक्ट यानी कि जो लैक का कीड़ा बोला जाता है, लैक इंसेक्ट, ये उसका है। और ये जो सिक्रीशन होता है ये ब्लैक इंसेक्ट के चारों तरफ एक प्रोटेक्टिव कवरिंग के रूप में होता है, यानी कि ये जो आपका लैक इंसेक्ट है इसकी जो बॉडी है तो बॉडी के चारों तरफ ये प्रोटेक्टिव कवरिंग के रूप में होगा। ओके, तो इस तरीके से ये होता है। इसका जो सिक्रीशन है लैक इंसेक्ट का वो रेजिनस सिक्रीशन वही लैक होता है और इसकी बॉडी को प्रोटेक्ट करता है। और ये जो लैक इंसेक्ट है ये जो जेनरा लैक्सीफेरा से बिलोंग करता है और ये क्वेश्चन KVS में पीजीटी में आ चुका है। तो यहाँ पे ये जो है जेनरा लैक्सीफेरा इससे बिलोंग करता है। ओके, लैक्सीफेरा है और या फिर इसको टैकार्डिया भी बोलते हैं। तो ये है it is Tachardia. आप इसको दोनों के नेम से याद रख सकते हैं, टैकार्डिया लैक्सीफेरा, लैक्सीफेरा लैक का इसका कॉमन नेम है। जो इंडियन लैक होती है इसका जो कॉमन नेम होता है वो लैसीफेरा लैका होता है। तो यहाँ पर आप लोग इसका कॉमन नेम भी जान लीजिए, लैक्सीफेरा लैका जो इंडियन लैक का नेम होता है। और ये जो है ये रहता कहाँ पर है, जैसे कि आपको पता था कि जो बॉम्बैक्स मोराई या सिल्क वॉर्म होता था वो जनरली कहाँ पे रियर होता था, कहाँ पे फीड करता था, कहाँ से अपना खाना लेता था। वो मलबेरी जो मलबेरी की या फिर शहतूत की जो पत्तियाँ होती हैं उस पर जो है वो उसका जो कैटरपिलर या लार्वा होता है वो खाता है, उस पर रहता है और फीड करता है। और इस तरीके से हमने अलग-अलग जो टाइप के सिल्क वर्म्स थे अलग-अलग, जैसे कि टसर है, एरी है, मूंगा है, उनके बारे में भी पढ़ा। तो अब यहाँ पे जो ये है आपका लैक इंसेक्ट, ये जनरली जो है ये फिग की फैमिली या फिर जो अंजीर की फैमिली होती है जिसको हम लोग कीकर, बेर, बबूल ये सब बोलते हैं, कीकर और बेर, बबूल। ओके, ये आपको नेम्स लर्न करने हैं प्लांट के। तो कीकर, बेल, बबूल है, ओक, ढाक, ढाक या पलाश इसको कहते हैं, इस पे आपको मिल जाएगा, ये ढाक पे इसका कीड़ा मिल जाएगा। और पलाश इसको बहुत ही ब्यूटीफुल होता है ये, इसको ब्यूटी मोनोस्पर्मा इसका नेम होता है ढाक का। और कहते हैं ढाक के तीन पात, ये आपने सुना भी होगा। और इसको जंगल की आग भी कहते हैं। येलो कलर के पूरे इसके फ्लावर होते हैं और जब इसका पॉलन रिलीज़ होता है तो पूरा येलो येलो सी ऐसे लगता है कि डस्ट पूरी भर गई है। तो यहाँ पे ब्यूटी मोनोस्पर्मा आपको याद रखना है। ओके, नाउ चलिए, कुसुम भी है, कथा, कैथा जिसको कहते हैं, पीपल, ये सारे जो पेड़ हैं इस पर आप लोग इसको कॉमनली इस इंसेक्ट को देख सकते हैं। नाउ अब देखिए जो अडल्ट मेल और और जो फीमेल इंसेक्ट होते हैं वो ट्री जो ट्री की ट्विग्स जो होती हैं, छोटी छोटी जो टहनियाँ होती हैं उन पर इनके जो अलग-अलग कैप्सूल्स होते हैं और चैम्बर्स इनके होते हैं, यानी कि मेल जो है वो अलग रहता है, फीमेल जो इंसेक्ट है वो अलग रहता है। मेल चैम्बर जो होते हैं वो लंबे लंबे सिगार के शेप के होते हैं। ओके, और जो फीमेल चैम्बर होते हैं वो स्मॉल और राउंड शेप के होते हैं। तो ये सब आप लोगों को ट्विग पे उसके पेड़ों के जो जो भी मैंने भी पेड़ों के नाम बताए थे उस पर आपको मिल जाएगा।
देखिए जो जो आपका ये जो मेल और फीमेल होता है तो ये जो विंग्स होती हैं इनके इंसेक्ट में जनरली जो विंग्स होती हैं वो प्रेजेंट हो भी सकती हैं या तो फिर एब्सेंट होती है। क्यों? क्योंकि जो है माउथ पार्ट्स और जो माउथ पार्ट्स नहीं होते हैं इसलिए जो इंसेक्ट होता है ये इसका इंसेक्ट ये फीडिंग करने में भी इनकैपेबल होता है। ओके, इसकी पूरी लाइफ साइकिल भी है। तो यहाँ पे अभी मैं आपको आगे और भी चीज़ें बताती रहूँगी। तो नाउ यहाँ पे देखते हैं, अब आगे जो क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है उसको भी देख लेते हैं। तो जो फर्स्ट है हमारे पास उसके लिए जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा। ओके, यानी कि ये जो होता है वो exudation of a type of insect होता है। Now B answer बिल्कुल करेक्ट है। अब जो सेकंड है वो है हमारे पास chemical nature of lac is, कि जो लैक है उसका केमिकल नेचर क्या होता है, वो होता क्या है एक्चुअल में। तो A protein, B carbohydrate, C metalloid and D है रेजिन। तो यहाँ पे जो आप जो सिक्रीशन होता है यानी जो लैक होता है इसका केमिकल नेचर आपको पूछा गया है। तो देखिए ये जो है हमारे पास इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा। ओके, ये एक रेजिन होता है। थ्री देख लेते हैं, lac producing insect is A Lytta, B Tachardia lacca, C Bombyx mori and D है एंथेरिया एस्मा। तो यहाँ पे हमारे पास जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो टैकार्डिया लैका हो जाएगा। और नेक्स्ट हमारे पास है lac is produced as A faeces of lac insect, B secretion from body, C excretion from body, D excess food oozing out of body. तो जो करेक्ट आंसर है यहाँ पे हमारे पास वो बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि ये बॉडी का सिक्रीशन होता है। तो देखिए ये जो सिक्रीशंस होते हैं लैक के, ये क्या होते हैं, जो सिक्रीशन होता है ये एक शाइनिंग लेयर बना लेता है बॉडी के ऊपर। ये जो मैंने आपको बताया था ये बहुत ही ज़्यादा हार्ड हो जाती है और ये बाद में जो है बहुत ही ओपेक भी हो जाती है। ओपेक मतलब जिसके आर पार नहीं दिखाई देता है, बहुत ही हार्ड थिक ओपेक हो जाती है। और जो सिक्रीशन है ये किससे प्रोड्यूस होता है, ये जो स्किन की क्यूटेनियस ग्लैंड होती हैं उससे प्रोड्यूस होता है। कैसे प्रोड्यूस होता है, क्यूटेनियस ग्लैंड से प्रोड्यूस होता है। ओके, तो now cutaneous gland यहाँ पे मैं लिख रही हूँ, इसको आप लोग देख लीजिएगा। ये क्यूटेनियस ग्लैंड से प्रोड्यूस होता है और ये जो ओपनिंग होती हैं ब्रैंकियल अपर्चर की, ये जो आपका इंसेक्ट होता है उसकी जो ब्रैंकियल ओपनिंग होती है, ओके, उसके चारों तरफ डिपॉजिट भी हो जाता है। तो नाउ ये जो सिक्रीशन है ये वैक्सी फिलामेंट भी फॉर्म करते हैं और वूली वाइट, जैसे ऐसा लगेगा आपको कि वूल जैसे ऊन होता है उसकी तरह वाइट वूली वाइट अपीयरेंस भी इसका होता है। ओके, तो ये सारी चीज़ें हैं आपकी और ये जो है कमर्शियली बहुत ही यूज़फुल होता है और अलग-अलग कामों में का लैक के जैसे कि आपकी बैंगल्स बनती हैं। ओके, तो इसकी इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस है। और क्या होता है, ये जो सीलिंग वैक्स होता है जिसको हम लोग शेलैक्स बोलते हैं, उसमें भी यूज़ होता है। नाउ शेलैक्स आपको याद रखना ये इंपॉर्टेंट है, ये सीलिंग वैक्स होता है एक तरीके का, वैक्स मतलब मोम है, तो ये सीलिंग वैक्स जिसको, जिससे कि सीलिंग्स वगैरह करते हैं, जोड़ते हैं, इनके लिए भी काम आता है। पेंट्स, वार्निशेज में, बहुत सारे फोटोग्राफिक मटेरियल्स को बनाने में भी लैक का यूज़ होता है। Bracelets, button, toys, okay, gold ornament जो होते हैं, जो हॉलो होते हैं, खाली होते हैं, सोने के जो कंगन होते हैं, उनमें भी अंदर की तरफ भरा रहता है लैक। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। नाउ नेक्स्ट हमारे पास पर्ल कल्चर आ जाएगा कि जो पर्ल होता है वो कैसे मिलता है, क्या चीज़ है। तो यहाँ पे देखते हैं, who is referred to as father of pearl industry? A Janowski, B Louis Pasteur, C Kokichi Mikimoto and D is Harvey. तो यहाँ पे बताना है कि पर्ल इंडस्ट्री में का जो फादर हैं जो वो कौन है। तो यहाँ पे जो सी हैं कोकिची मिकीमोटो, ये बिल्कुल आंसर करेक्ट हो गया हमारे लिए। नाउ पर्ल ऑयस्टर, पर्ल पे भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है, कई बार आ चुका है कि ये जो पर्ल है वो सिक्रीशन क्या होता है, किससे मिलता है और जिससे सिक्रीट होता है उसका नेम क्या है। तो यहाँ पे pearl oyster secretes pearl to regenerate injured part, B protect itself against invading parasite, C hardens its mantle cavity and D है isolate damaged tissue of the body. तो देखिए यहाँ पे हमारे पास जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे पर्ल का बी, यानी कि protect itself against invading parasite. तो ये भी हमारे पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग देख सकते हैं कि टू का बी बिल्कुल करेक्ट हो चुका है। थर्ड देख लेते हैं, whose secretion forms the pearl? A prismatic layer, B columnar epithelial cells of mantle, C ciliated epithelial cells of mantle and D है the connective tissue of mantle. तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि किसका सिक्रीशन पर्ल बनाता है। तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे जो हमारे पास करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, थर्ड का वो बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जो कॉलमनर एपिथेलियल सेल्स होती हैं मेंटल की वो पर्ल बनाती हैं। अब देखिए यहाँ पे जो पर्ल कल्चर है उसके बारे में देख लेते हैं। पर्ल बहुत से टाइप के होते हैं, ओके, तो जिसमें से हमें जनरली मैं दो तीन नेम्स बता दे रही हूँ। एक तो नेचुरल पर्ल्स होते हैं, ठीक है, कल्चर्ड पर्ल्स भी होते हैं। नेचुरल पर्ल्स जो होते हैं वो पर्ल ऑयस्टर से मिलते हैं, ओके। अब यहाँ पे जो कल्चर्ड पर्ल्स होते हैं वो क्या होते हैं, जो पर्ल ऑयस्टर जो आपका एनिमल होता है उसको कल्टीवेट किया जाता है, उससे ऑब्टेन होता है, ओके। और सीड पर्ल्स होते हैं, ये स्मॉल पर्ल्स होते हैं, बहुत छोटे छोटे साइज़ के होते हैं, इनको सीड पर्ल्स भी कहा जाता है। अब ये जो पर्ल प्रोड्यूसिंग एनिमल्स कौन कौन से होते हैं, ये जनरली मरीन मोलस्क होते हैं, जैसे कि पिंक्टाडा वल्गैरिस है। तो मैं यहाँ पे नेम लिख दे रही हूँ, पिंक्टाडा इंपॉर्टेंट है इसका नेम, ये पूछा जाता है एग्जाम में, पिंक्टाडा वल्गैरिस, ओके, ये आपको याद रखना है, पिंक्टाडा वल्गैरिस है एक, ये इंपॉर्टेंट है इसमें। और आपका जो है पिंक्टाडा फ्यूकेटा भी है, ओके, बट जो मोस्ट कॉमनली जो पढ़ते हैं हम लोग एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ये पिंक्टाडा वल्गैरिस ही होता है। और यहाँ पे जो, जो पर्ल होते हैं वो होते क्या हैं, पर्ल, पर्ल ऑयस्टर वैसे तो ये पर्ल ऑयस्टर जो है वो तो एनिमल है, सीडेंट्री एनिमल होता है। और यहाँ पे जो फॉर्मेशन है पर्ल का वो कैसे होता है, जो पर्ल ऑयस्टर है वो प्रोड्यूस करता है पर्ल को, कैसे प्रोड्यूस करता है, ये जो है जब कोई भी फॉरेन मटेरियल जैसे कि सैंड आ गई, ग्रेन आ गया या कोई भी पैरासाइट वो इसकी बॉडी में एंटर करता है, चिपक जाता है इसके मेंटल से, तो जो मेंटल की एपिथेलियम होती हैं वो क्या करती हैं, वो उस मटेरियल के चारों तरफ जो है वो सैक बना लेती हैं और इनक्लोज हो जाती हैं। तो अब ये जो मेंटल की एपिथेलियम है ये लेयर कंसेंट्रिक लेयर्स जो है या जो है एक कह सकते हैं कुछ लेयर्स को वो बनाना शुरू कर देती हैं। और जब ये लेयर्स बना लेती हैं इस फॉरेन मटेरियल के चारों तरफ तो क्या होता है, इस तरीके से एक पर्ल फॉर्म हो जाता है। तो यहाँ पे देख लीजिए, जैसे कि आपका ये कोई सैंड पार्टिकल है तो कैसे बनेगी, जो सेल होगी एपिथेलियम की वो पहले ऐसे चारों तरफ आएगी, ये सपोज एपिथेलियम की सेल है, ओके, उसके बाद then ये जो सेल होगी वो उसके चारों तरफ बनना स्टार्ट हो जाती है। तो जो नेक्स्ट बनेगा ये जैसे कि आपका पार्टिकल है तो इसके चारों तरफ कवरिंग बना लेती है, इस तरीके से कवरिंग बना करके पूरा हार्ड सा एक मटेरियल बन जाता है जिसको हम लोग पर्ल कहते हैं, और ये नेचुरल पर्ल होता है। ओके, तो नाउ अब यहाँ पे हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो यहाँ पे जो मैंने थर्ड का ऑप्शन आपको बता ही दिया है, थर्ड का ऑप्शन यहाँ पे बी है, जो कॉलमनर एपिथेलियल सेल्स होती हैं मेंटल की वो इसको रिलीज़ करती हैं, सिक्रीट करती हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं फ्रेंड, नेक्स्ट हमारे पास FISHERIES से क्वेश्चन आएगा। ओके, FISHERIES आपको पता है जिसमें कि मछली का पालन या मच्छी पालन किया जाता है। तो यहाँ पे देख लेते हैं, choose the minor carp from the following. तो अब यहाँ पे कार्प जो है उनको चूज़ करना है। ओके, माइनर कार्प्स क्या कही जाती हैं, तो अब यहाँ पे एग्जाम्पल हम लोग सबसे पहले ऑप्शंस देख लेते हैं, then जो करेक्ट ऑप्शन होगा उसको हम लोग चूज़ कर लेंगे। पहला है हमारे पास, फर्स्ट है साइप्रिनस कैप्रियो। ओके, तो पहला है Cyprinus carpio, B Labeo calbasu, C Labeo bata, D Ctenopharyngodon idella. Okay, Ctenopharyngodon idella है ये। तो हमारे पास जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इसका क्या हो जाएगा, इसमें लेबियो कैलबासु भी करेक्ट है और लेबियो बैटा दोनों ही करेक्ट है। ओके, तो बी और सी दोनों इसका करेक्ट है। अगर ऑप्शन में दोनों होंगे तो बोथ भी लिख सकते हैं और अगर एक आया होगा तो एक लिख सकते हैं। माइनर कार्प के बारे में पूछा गया है यहाँ पे। नाउ अब यहाँ पे आ गया नेक्स्ट कॉड लिवर ऑयल के बारे में। तो cod liver oil is extracted from, बहुत ही अच्छा और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो कॉड लिवर ऑयल है इसके बारे में हम लोग देखते हैं ऑप्शन का क्या क्या है इसके। पहली बात तो मैं इसको इम्पोर्टेंट लगा देती हूँ। A bony fishes, B cartilaginous fishes and C buffaloes, D whales. तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा टू के लिए ये बी हो जाएगा। ओके, तो ये बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, कार्टिलेजिनस फिशेस से कॉड लिवर ऑयल मिलता है। अब यहाँ पे जो FISHERIES है इसको पिसीकल्चर भी कहते हैं फ्रेंड। ओके, तो जो FISHERIES हैं इसको पिसी कल्चर भी कहते हैं। अब यहाँ पे कुछ फ़िश के नेम मैं आपको बता देती हूँ जो बहुत ही कॉमन है। जो फ्रेश वाटर की फ़िश होंगी यानी फ्रेश वाटर फिशेस जो हैं वो कौन कौन सी हैं पहले वो देख लेते हैं। फ्रेश वाटर फिशेस तो यहाँ पे आपकी कतला नाम आपको याद रखना है क्योंकि ये भी पूछा जाता है ऑप्शन दे करके कि फ्रेश वाटर की कौन सी और मरीन भी, रोहू और जो कॉमन जो कार्प फिश होती है, कॉमन कार्प हम लोग कहते हैं, कार्प फिश होती हैं, वो सारी आपकी फ्रेश वाटर में मिलती हैं। ओके, कतला, रोहू जिसको हम लोग लेबियो रोहिता भी कहते हैं, और कॉमन कार्प, ये जो हैं ये फ्रेश वाटर की फ़िश हैं। नाउ अब यहाँ पे जो मरीन वाटर की हैं उसको भी देख लीजिए। मरीन में जो हैं वो हमारे पास जो खाई जाती हैं कुछ इंक्लूडेड हैं, ये हिल्सा है, ओके, सार्डाइंस हैं, हिल्सा, सार्डाइंस, मैकेरल, ओके। नाउ इसके बाद है आपका मैकेरल और पॉम्फ्रेट। ये फेमस फ़िश हैं जो खाई भी जाती हैं और ये कहाँ पे मिलती हैं, ये आपको समुद्र में मिलेगी। इसके अलावा प्रॉन्स, क्रैब्स, लॉबस्टर और एडिबल ऑयस्टर्स, ये सारे सब जिनका जो पालन होता है जो फ़िश का, ये सब किस में होता है, पिसी कल्चर या फिशरी में होता है। नाउ एक्वा कल्चर क्या है, एक्वा कल्चर भी मैं यहाँ पे बता देती हूँ। What is aqua culture. Aquaculture में जो भी आपके useful aquatic plants and animals होते हैं, ओके, एक्वा कल्चर के बारे में मैं बता रही हूँ, ये देख लीजिए। नाउ जितने भी इम्पॉर्टेंट और यूज़फुल एक्वाटिक प्लांट्स यानी जो पानी में रहने वाले प्लांट्स हैं, पौधे, और जो एनिमल्स हैं जैसे कि fish, prawns, shrimps, lobsters, crabs, mollusc, जितने भी आपके एडिबल हैं और पर्ल ऑयस्टर, ये सारे जो है इनका क्या किया जाता है, ये लार्ज बॉडीज़ जो होती हैं वाटर की, ये पिसीकल्चर में जो होता है इन सब का प्रोडक्शन किया जाता है, इसी को कहते हैं एक्वाकल्चर। तो एक्वाकल्चर में पिसीकल्चर भी आता है और इन सब का प्रोडक्शन जो भी अभी बताया है एक्वाटिक प्लांट्स एंड एनिमल्स का, ये सब इन्वॉल्व है एक्वाकल्चर में। ओके, नाउ फिश मील जो होता है, यानी कि अगर फ़िश खाते हैं तो ये क्या होता है, रिच सोर्स ऑफ प्रोटीन होता है। ओके, बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन होती है फ़िश में, ये आपको पता ही है। और इसिन ग्लास देख लेते हैं, एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, पूछी जाती है। नाउ यहाँ पे हमारे पास इसिन ग्लास क्या चीज़ है। नाउ इसिन ग्लास जो है इसके बारे में देख लीजिए, ये जिलेटिनस सब्सटेंस होता है, यानी जिलेटर का बना होता है, जिलेटिन का बना होता है। और ये कहाँ से निकाला जाता है इसिन ग्लास? इसिन ग्लास जो है ये पर्च, ओके, पर्च के ब्लैडर से निकाला जाता है। इंडियन पर्च जो होती है इसके ब्लैडर से निकाला जाता है। और इंडियन जो सैलमन फ़िश है, कैट फिश है, ये सारी जो होती हैं ये सब प्रिपरेशंस में यूज़ होती हैं, स्पेशल जो प्रिपरेशन होती है उसमें यूज़ की जाती हैं।
और जो फ़िश होती हैं इनकी मेडिसिनल वैल्यू भी बहुत ज़्यादा है, यानी कि दवा के रूप में भी काम में आती है, जिसमें कि शार्क लीवर ऑयल है, कॉड लीवर ऑयल है, ये सारे नेचुरल जो हैं विटामिन ए के, ये जितने भी मैंने भी बताया कॉड लीवर ऑयल और शार्क लीवर ऑयल, ये आपका कौन-कौन सा इसमें विटामिन ए होता है, सी होता है और डी होता है, तो ये सब सारे ए सी डी के सोर्सेज हैं। ओके, तो यहाँ पे जो है आपको इतनी चीज़ें पता चल गई हैं और आपकी फ्रेश वाटर फ़िश और मरीन फ़िश भी मैंने अभी बता दी है आपको। नाउ अब आगे देख लेते हैं, जैसे जैसे क्वेश्चन आता है उसके बारे में बात करते रहेंगे। तो हमारे पास अब यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन जो है वो cod liver oil is rich source of A iodine, B vitamin A, C है विटामिन बी एंड डी है विटामिन सी। तो यहाँ पे कहा है कि रिच सोर्स है, किसका रिच सोर्स है, तो देख लीजिए थर्ड का हमारे पास जो करेक्ट ऑप्शन, ऑप्शन हो जाएगा वो बी हो जाएगा। ओके, कि ये जो कॉड लिवर ऑयल है ये विटामिन ए इसमें सबसे ज़्यादा होता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, induced breeding is effective in which of them, किसमें जो है इंड्यूस्ड ब्रीडिंग इफेक्टिव है, किसमें हम लोग इंड्यूस्ड ब्रीडिंग करेंगे तो हमें प्रॉफिट होगा। A pisciculture, B sericulture, C apiculture and D LAC culture. तो इंड्यूस ब्रीडिंग मतलब कि आप ब्रीडिंग करने के लिए इंड्यूस कर रहे हो उसको। ओके, तो यहाँ पे हमारे पास जो फोर्थ है इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये पिसीकल्चर हो जाएगा। हम लोग इसके बारे में ही पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है और यहाँ पे इंड्यूस ब्रीडिंग के बारे में आपको पता करना है। ओके, नाउ यहाँ पे नेक्स्ट देख लेते हैं, the fish food possess the lowest level of, जो फिट फिश फूड होता है यानी कि जो हम लोग फिश खाते हैं तो उसमें सबसे कम मात्रा में सबसे कम लेवल किसका होता है, actin, B myosin, C cholesterol and D है टिश्यू फ्लूइड। तो आप एक्टिन मायोसिन तो जानते ही हैं कि ये जो होती हैं मसल्स में पाई जाती हैं, जैसे हम जब भी हम लोग सार्को जब भी टिश्यूज़ वगैरह पढ़ते हैं, हम लोग मसल्स पढ़ते हैं और आपकी इनवॉलेंटरी वॉलेंटरी मसल्स होती हैं, तो आपने वहाँ पे एक्टिन मायोसिन पढ़ा ही होगा, प्रोटीन्स होती हैं। Now cholesterol और टिश्यू फ्लूइड, अब देखते हैं हमारे पास जो करेक्ट ऑप्शन है फिफ्थ का वो क्या हो जाएगा। देख लीजिए सी हमारे पास बिल्कुल करेक्ट है। जो फ़िश होता है, फ़िश को कहा जाता है कि ये लाइट फूड होता है, इसको आप डेली ले सकते हैं और इसमें कोलेस्ट्रॉल का लेवल बहुत कम होता है। ओके, तो यहाँ पे जो है कोलेस्ट्रॉल का लेवल आपका सबसे कम है, लोएस्ट लेवल है। अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप याद रख लीजिएगा, वैसे भी जनरल नॉलेज के लिए भी ये अच्छा है। नाउ सिक्स है, which one of the following is marine fish, A rohu, B hilsa, C catla and D है कॉमन कार्प। तो यहाँ पे अभी मैंने जस्ट थोड़ी देर पहले बताया ही है कि जो सिक्स का बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। ओके, यानी जो हिल्सा है वो हो जाएगी।
Now seventh question है, which one of the following is an exotic carp species. इसमें से कौन सी एक एग्जॉटिक कार्प स्पीशीज़ है? A Barbus stigma, B Cyprinus carpio and C है लेबियोबाटा एंड डी है सिरेनस मृगाला। तो यहाँ पे नेम्स दे रखे हैं तो नेम आपको याद रखना है। तो सेवन का हमारे पास जो बी है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, सिप्रिनस कार्पियो। देखिए कार्प इसके नेम में भी है और एग्जॉटिक कार्प के बारे में पूछा भी है, तो आप यहाँ से इसको पता कर सकते हैं ईजिली। तो ये है जो एग्जॉटिक स्पीशीज़ है। Now POULTRY देख लेते हैं। POULTRY में क्या है, लिम्फॉइड POULTRY. सबसे पहली बात तो POULTRY होगी क्या, POULTRY में देख लीजिए आप लोग, जैसे कि आपकी मुर्गी पालन के लिए मेनली POULTRY को जाना जाता है। ओके, POULTRY में क्या करते हैं, मुर्गी पालन वगैरह करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास पूछा जा रहा है कि जो lymphoid leucosis is a poultry disease caused by, तो किससे होती है? A virus, B fungi, C helminths and D है आपका बैक्टीरिया। तो करेक्ट ऑप्शन देख लेते हैं यहाँ पे क्या हो जाएगा। यहाँ पे हमारे पास वायरस जो है वो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो यहाँ पे ये हो गया। Now disease को आप लोगों को याद रखना है, मैं स्टार बना दे रही हूँ। The fungal disease of poultry is, अब POULTRY की जो फंगल डिजीज़ होती है, यानी जो फंगस से होने वाली डिजीज़ है POULTRY में, वो वहाँ के जो POULTRY में हो जाते हैं। तो ए है आपका coccidiosis and B moniliasis and C coryza, D Marek's. Okay, तो यहाँ पे हमारे पास जो टू है उसका करेक्ट आंसर मोनी मोनिलियासिस हो जाएगा। Okay, it is B moniliasis. Now third है the chance of contracting bird flu from a property from a properly cooked above hundred degree centigrade chicken and egg are. ये कहा जा रहा है कि जो बर्ड फ्लू होता है, आपको पता है कितनी भयंकर बीमारी बर्ड फ्लू होती है। तो जितने भी चिकन्स वगैरह होते हैं और जो भी बर्ड्स खाई जाती हैं सबको जला दिया जाता है, जिससे कि ये वायरस ख़त्म हो जाए। लोग बचने के लिए जला देते हैं, इसको खाते नहीं हैं। तो उसी के बारे में कहा जाता है कि अगर जो भी आपका मीट है, यानी कि जो चिकन से मिला है और एग्स हैं, इसको चिकन और एग को अगर हंड्रेड डिग्री से ऊपर अबव के टेम्परेचर पे कुक कर दिया जाए तो क्या चांसेस हैं कि बर्ड फ्लू जो है वो कम हो जाएगा या कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा। तो A very high, B high, C moderate and D negligible. तो यहाँ पे देख लेते हैं जो थर्ड है उसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या हो जाएगा, यानी कि नेग्लिजिबल। अगर इतना हाई टेम्परेचर पे कुक हो जाएगा तो फिर कोई चांस नहीं रहेगा, वायरस जो है बर्ड फ्लू का वो किल हो जाएगा, जल जाएगा। नाउ अब यहाँ पे हमारे पास फोर्थ क्वेश्चन है, one of the following is a disease of poultry. A abdominal gland, B salivary gland, C anthrax and D Ranikhet. तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है यहाँ पे आ, वो हमारे पास फोर का डी हो जाएगा। ये बहुत ही फेमस डिजीज़ है रानीखेत डिजीज़, ओके, POULTRY में हो जाती है रानीखेत डिजीज़।
नाउ अब यहाँ पे मैं कुछ और डिजीज़ के बारे में बता देती हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो आपकी आ, ये जो कॉक्सीडियोसिस होती है एक डिजीज़, ये क्या होती है, ये एक प्रोटोजोन से होती है। ओके, और इसमें डायरिया हो जाता है जो भी POULTRY के एनिमल्स होते हैं, बर्ड्स होती हैं सॉरी उसमें। तो अब यहाँ पे एक होती है पास्चुरेला। पास्चुरेला जो होती है वो फाउल या जो फाउल्स होते हैं उनका कॉलरा होता है। ओके, और एक स्पायरोकीट होता है, स्पायरोकीट से स्पा-, स्पायरोकीटोसिस हो जाती है। Now mycoplasma भी गैलीसेप्टिकम से जो डिजीज़ होती है उसको माइकोप्लाज्मोसिस कहते हैं। ओके, तो ये आप लोगों को याद रखना है। और जो वायरल डिजीज़ होती हैं वो कौन सी होती है? वायरल डिजीज़ अभी जो आपकी रानी खेत है ये कैसी डिजीज़ है? ये वायरल डिजीज़ है, वायरस से होती है। ओके, और न्यू कैसल डिजीज़ एक होती है, न्यू कैसल डिजीज़, जो न्यू कैसल डिजीज़ है वो ओके न्यू कैसल डिजीज़ है। एंड जो फॉल, जो फॉल पॉक्स है, यहाँ पे लिख देती हूँ फॉल पॉक्स, ये सब वायरस से होने वाली डिजीज़ है। ओके, ये फॉल पॉक्स डिजीज़ है। एंड ब्रोंकाइटिस बर्ड फ्लू का वायरस होता है, ये तो आपको पता ही है बर्ड फ्लू। नाउ इतनी सारी चीज़ें हैं। अब यहाँ पे देखिए जो बर्ड फ्लू होता है इसके बारे में समझ लीजिए क्योंकि ये काफ़ी फेमस है तो ये इसका आपको पता होना चाहिए। तो नाउ जो बर्ड फ्लू है इसको क्या कहते हैं? बर्ड फ्लू को एवियन इन्फ्लुएंजा भी कहते हैं। Okay, avian influenza, bird flu is commonly called as avian influenza. Okay, और इसमें होता क्या है, इसमें ये कभी-कभी रेयर केसेस में ऐसा होता है, ज़्यादा नहीं, कि ये ह्यूमन को भी अटैक कर सकता है। और जो इसका वायरस होता है आपको पता होगा, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, H five N one. Okay, H five N one virus होता है और ये एक इन्फ्लुएंजा वायरस है। ओके, तो यहाँ पे देखिए ये जो होता है ये अच्छा, ये तो हो रही वायरस की बात। अब यहाँ पे POULTRY बर्ड्स जो होती हैं, जो स्पेशली जो मीट के लिए ग्रो की जाती है और मार्केट में जो आप लोग चिकन्स की दुकान पे चिकन वगैरह देखते हैं जो स्पेशली मीट के लिए ग्रो किए जाते हैं, वो क्या कहलाते हैं? वो ब्रॉयलर कहलाते हैं। ओके, तो क्या जैसे कि किसी को परचेज़ करना रहता है, ख़रीदना रहता है तो कहता है ब्रॉयलर दे देना, वन के जी ब्रॉयलर। तो यहाँ पे हो गया ब्रॉयलर्स इनको कहते हैं जिनको मीट के लिए ग्रो किया जाता है। नाउ और जिनको, जिनको, अ, ऐसी फीमेल्स जिनको एग के प्रोडक्शन के लिए यूज़ किया जाता है, ऐसी फीमेल जिनको एग के प्रोडक्शन के लिए यूज़ किया जाता है, एग प्रोडक्शन के लिए, उनको क्या कहते हैं? नाउ ये जो एग प्रोडक्शन के लिए चिकन यूज़ होती हैं वो होती हैं या बर्ड्स होती हैं, ये इनको कहा जाता है लेयर्स, लेयर्स। ओके, ये लेयर्स होती हैं और जो लेयर्स होती हैं ये फीमेल फॉल्स होती हैं, फॉल्स होती हैं, फीमेल होती हैं। ओके, ये फीमेल फॉल होती हैं। और जैसे एग्जाम्पल अगर इनका देखा जाए तो white leghorn, white leghorn, ये सब आप लोगों को याद रखना है फ्रेंड। ओके, क्वेश्चन कोई भी इसमें से आ सकता है।
तो ये है। नाउ अब एक प्रोसेस होता है क्यूलिंग। क्यूलिंग में क्या करते हैं, इन्फेक्टेड बर्ड्स जो होती हैं उनको रिमूव कर दिया जाता है और किल कर दिया जाता है, ये कहलाता है क्यूलिंग। नेक्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन है वो देख लेते हैं। यहाँ पे फिफ्थ क्वेश्चन है, in poultry first deworming is usually done around the age A. जो पहली डीवॉर्मिंग होती है वो कब होती है? फोर वीक्स में, बी एट वीक्स में, C twelve weeks and D है सिक्सटीन वीक्स। तो यहाँ पे जो हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा फिफ्थ क्वेश्चन का वो हो जाएगा बी। ओके, एट वीक्स पे पहली डीवॉर्मिंग होती है। नाउ अब यहाँ पर देख लेते हैं, यहाँ पे जो है हमारे पास कुछ वैरायटीज़ हैं, उसको भी एक बार देख लेते हैं। इंग्लिश ब्रीड जो है वो हमारे पास ब्रह्मा नेम है उसका, ओके। और एशियाटिक ब्रीड में है वो है कोचिन। अब एक आप लोगों को कड़कनाथ मुर्ग पता होगा, एमपी का बहुत ही फेमस, उसको जीआई टैग भी मिल चुका है। ओके, फेमस है ये, काफ़ी फेमस है। ब्लैक कलर का, पूरा ब्लैक होता है, टोटल ब्लैक होता है। तो नाउ अब यहाँ पे हम लोग आगे देख लेते हैं क्वेश्चन कौन सा है। The following figure is shown improved breed of animal and bird, identify A and B. Okay, A और बी को करना है आइडेंटिफाई। तो यहाँ पे देखते हैं ए क्या है, बीटल, बी है जमुनापारी, ए है मारवाड़ी, बी है Sirohi, now A Surti and B Sangamneri, और डी है जर्सी, डी में ए है जर्सी और बी है लेघॉर्न। तो देखिए ऐसे तो यहाँ पे थोड़ा आइडेंटिफाई करना मुश्किल हो रहा है क्योंकि ब्लैक एंड वाइट भी है, बट फिर भी देख करके थोड़ा पता लगाया जा सकता है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो हमारे पास इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, ये एक्चुअली में जर्सी दी हुई है और लेघॉर्न दिया है। इस तरीके के टाइप के जो मुर्गे होते हैं वो लेघॉर्न बोले जाते हैं, बहुत ही कलरफुल भी होते हैं ये। ओके, तो और यहाँ पे जो आपकी ये है ये जर्सी है। नाउ अब यहाँ पे एक चीज़ मैं और बताना चाहती हूँ, देखिए जो कि इम्पोर्टेंट है, एक आप लोगों को याद रखना है, वैसे भी जनरल नॉलेज के लिए भी, जनरल साइंस के लिए भी और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से शाहतूश याद रखिएगा। शाहतूश, what is शाहतूश? जो शाहतूश होता है इसको कहते हैं ऊल का किंग, यानी कि ऊन का राजा, किंग ऑफ वूल होता है ये शाहतूश। और शाहतूश ये दुनिया का सबसे ज़्यादा अच्छा महंगा फाइनेस्ट इसको कहते हैं वूल होता है। और किससे बनता है ये? ये बनता है तिब्बतन, यानी तिब्बत पे रहने वाले तिब्बतियन, ओके, एंटीलोप से। एंटीलोप एक एनिमल होता है ना, इसके हेयर से निकाला जाता है। तिब्बतियन एंटीलोप के हेयर से ये निकाला जाता है, जिसको हम लोग पैंथोलॉप्स हॉडसन भी बोलते हैं, और इसको चीरू भी कहा जाता है। क्या बोला जाता है? चीरू। कि इस एनिमल को चीरू भी बोलते हैं। चीरू तो जानते होंगे आप लोग। और शॉल्स बनती हैं चीरू वूल से।
जो बहुत ही ज़्यादा फाइन होती हैं, बहुत ही अच्छी होती हैं और फिंगर रिंग टेस्ट को पास कर जाती है। फिंगर रिंग टेस्ट आपने पाशमीना के लिए भी सुना होगा, जो पाशमीना गोट से जो शॉल बनती है और जो भी वूलन मटेरियल बनता है, जो भी फैब्रिक होता है यूज़ करते हैं उसको ओढ़ने के लिए, तो यहाँ पे वो भी रिंग टेस्ट पास करता है और बहुत ही अच्छा होता है ये। तो नाउ अब यहाँ पर हम लोगों ने जो आज ये जो चैप्टर किया है जिसमें कि इम्प्रूवमेंट इन फूड इन्हांसमेंट के क्वेश्चन अबाउट लगभग ख़त्म हो गए हैं। अब ये चैप्टर फिनिश हो गया है और बहुत सारे क्वेश्चंस इसके मैंने आपको बता दिए हैं फ्रेंड्स, तो उसको आप लोग प्रिपेयर करिएगा। इसमें से एक दो क्वेश्चन तो आने ही हैं। ओके, किसी भी ब्रीड से पूछे जा सकता है, किसी भी आपके कमर्शियल पर्पज़ के कुछ भी पूछे जा सकते हैं। तो चलिए अपना ख्याल रखिए, लेक्चर को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और प्रिपरेशन करिए, प्लस सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you so much.